नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ड स्काई में वीट ग्रास यानि गेहूं के जुआरे जो गेहूं को मिट्टी में बोने के बाद निकलते हैं इसके जूस का सेवन सेहत के लिए काफी फाइदे मन माना जाता है इसके 6-8 इंच तक लंबे जुआरों को पीस कर जूस निकला जाता है इसमें काफी मात्रा में मेगनीशियम, क्लोरोफिल, कैल्शियम, आयोडिन, सेलेनियम, जिंक, आयरन, फाइबर, विटामिन के, विटामिन बी, सी और ई जैसे पोशक तद्व पाय जाते हैं जो कई तरह के स्वास्थ लाप देने में मददकार होते हैं इसी कारण इसको कई लोग घर के गमलों में लॉन में उगाते हैं जिससे इसका सेवन कर सके जिनको ये वीट ग्रास ताजी हरी नहीं मिल पाती, वो लोग इसके पावडर का भी सेवन करते हैं wheatgrass juice का सेवन करने से hypertension यानि high blood pressure को control रखने में मदद मिलती है साथ ही ये कई अन्य बैमारी को दूर रखने में भी कारेगर है आज हम आपको बताएंगे कि wheatgrass को खाली पेट पीने से क्या होता है wheatgrass से कैसे control रहता है hypertension wheatgrass में calcium, magnesium, phosphorus और potassium पाय जाते हैं इसमें potassium का एक ऐसा mineral है जो blood pressure को control रखने में पायदे मन होता है इसके सेवन से high blood pressure को control में रखता सकता है इसके अलावा इसके सेवन से पाचन तंत्र मजबूत होता है और cholesterol भी control में रहता है वीटgrass को पीस कर, juice निकाल करर इसका सेवन करने से शरीर में खून की कमी पूरि होती है इसका सेवन व्यक्ति को anemic होने से बचा सकता है obesity wheatgrass juice के सेवन से obesity की दिक्कट से निजात मिलती है wheatgrass में calorie की मातरा बेहत कम होती है और fiber की मातरा काफी होती है इसके सेवन से शरीर को पुशक तत्व, तो मिलते ही हैं, पेट भी भार रहता है. डाइजेशन वीट ग्रास जूस के सेवन से डाइजेशन ठीक रहता है, इस में कई तरह के एंजाइन्स काफी मात्रा में पाय जाते हैं, जो शरीर में भोजन को पचाने में मदद करते हैं Bat Cholesterol Wheat Grass juice का 7 Bat Cholesterol के लेवल को कम करने मदद करता है जिसकी वजह से दिल की विमारी होने का खत्रा कम रहता है Wheat Grass के juice का 7 कैने से शरीर की सूजन से तो छुटकारा मिलता ही है आतों में आ रही सुजन भी कम होती है जिससे ulcerative colitis होने का खत्रा कम होता है तो दोस्तों हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले